हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट vacancy 39,481 पोस्ट है, जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें जो है क्वालिफिकेशन केवल 10th पास मांगी गई है। जनरल कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस मात्र सौ रुपये है। वुमेन एस सी एस टी के लिए कोई फीस नहीं है। पे स्केल भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है, इसमें 69,100 तक आपकी सैलरी बनेगी। ठीक है, टोटल जो है number of vacancy category wise कितनी है, मेल की अलग है, फीमेल की अलग है। थंबनेल में आप लोगों को दिखाई दे ही रहा है कि टोटल जो है 39,481 पोस्ट है और बिल्कुल परमानेंट sarkarinaukri है। सभी राज्यों के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन पूरा देखेंगे कैसे अप्लाई करना है, बाकी सारी चीज़ें देखेंगे कि एज जो है इसमें क्या मांगी गई है। 73 पेजेस की पीडीएफ फाइल है। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी जो कि आप लोगों को आवेदन करने से पहले जानना ज़रूरी है वो मैं आप लोगों को बता दूंगी। पे स्केल मैंने आपको बता ही दिया है। बाकी जो है देखिए इसमें अलग-अलग पोस्ट हैं, तो पे लेवल 1 18,000 बेसिक पे से लेकर 56,900 तक रहेगी और उसके बाद जो पोस्ट है उसमें 69,100 तक फॉर ऑल अदर पोस्ट। ठीक है, अलग-अलग पोस्ट हैं। तो इसमें जो है vacancy फोर्स में है BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, AR, SSF, NCB. Male की जो है कैटेगरी वाइज अलग है, तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो है उम्र में, फीस में, सभी में आप लोगों को यहाँ पर छूट मिलने वाली है। ठीक है, तो ये पूरा जो है आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देख सकते हैं कि आपकी कैटेगरी में कितनी पोस्ट हैं। तो अगर हम मेल की बात करें तो केवल मेल कैंडिडेट के जो टोटल पद हैं 35,612 हैं और फीमेल कैंडिडेट के जो कुल पद हैं 3,869। ठीक है, तो लगभग जो है 40,000 के लगभग जो है इसमें vacancy जारी की गई है। बाकी इन्होंने अलग से जो है यहाँ पर स्टेट वाइज डिटेल में vacancy किस स्टेट में कितनी है ये पूरा चार्ट जो है डाला हुआ है, तो आप अपने राज्य की देख सकते हैं। आपको थोड़ा छोटा नज़र आएगा, आप इसको जूम करके देख सकते हैं कि आपके राज्य में जो है कितनी है। ठीक है, मेल की कितनी है, फीमेल की कितनी है और कैटेगरी वाइज जो है कितनी है। तो vacancy मैंने आप लोगों को बता दी है। इसमें जो है किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। Vacancy एसएससी की तरफ से है, government of India staff selection commission. Notice board में जैसे ही आप देखते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे नोटिस रिजल्ट्स नज़र आएंगे। नोटिफिकेशन जो है यहाँ पर इसी से संबंधित एक ये चार्ट जो मैंने आपको दिखाया, तो ये आपको 6 सितंबर 2024 का, ठीक है, जिसमें आप डिटेल में जान पाएंगे कि आपके राज्य में कितनी vacancy है। और दूसरा नोटिफिकेशन के लिए आप लोगों को यहाँ पर यहाँ पर 5 सितंबर 2024 का देखना पड़ेगा, बस इसी पर जो है क्लिक कर लेना है। एज इसमें क्या कही गई है, तो एज जो है जनरल कैटेगरी के लिए 18 से 23 साल है, कैलकुलेट होगी 1 जनवरी 2025 को लेकर। अगर आप इसमें नहीं समझ पा रहे हैं तो 2 जनवरी 2002 से 1 जनवरी 2007 के बीच में आपका बर्थ date होना चाहिए। एस सी एस टी को 5 साल की छूट है, ओबीसी को 3 साल की है, एक्स सर्विसमैन को 3 साल की इसमें छूट दी गई है। जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी वो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगी, अंत तक वीडियो के बने रहें। क्वालिफिकेशन केवल 10th पास मांगी गई है, बस केवल 10th आपकी जो है क्वालिफिकेशन complete होनी चाहिए। अगर आपकी हायर क्वालिफिकेशन है तो भी आप आवेदन कर दें, क्योंकि sarkarinaukri है, परमानेंट vacancy है। कैसे अप्लाई करना है तो इसके लिए एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है पहले, ठीक है। और स्टेप बाय स्टेप जो भी यहाँ लिखा गया है वो सारा फॉलो करेंगे आप। फीस आप देख लें, मात्र 100 रुपये है जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए। एससी एसटी एक्स सर्विसमैन और वुमेन कैंडिडेट की कोई फीस नहीं है। परीक्षा के द्वारा आपका सिलेक्शन रहेगा। इसमें सेंटर आपके इसमें कहाँ बनाए जाएंगे, तो आपके राज्य में ही सेंटर आपको बिल्कुल मिल जाएगा। आप एग्ज़ाम देने जो है अपने ही राज्य में, जैसे कि बिहार, उत्तर प्रदेश, सेंट्रल रीजन, इसके अंतर्गत भागलपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, बरेली, झांसी, लखनऊ, प्रयागराज, ठीक है, और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य के हैं तो यहाँ आप देख लें। नॉर्थन रीजन के अंतर्गत जो है दिल्ली, अजमेर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, देहरादून, हल्द्वानी एंड रुड़की, ठीक है, रुड़की, दिल्ली, rajasthan और उत्तराखंड के कैंडिडेट के लिए। तो आप देख लें हरियाणा के कैंडिडेट के लिए अपनी ही जगह में। फॉर्म जब आप फिल करेंगे तो अपने स्टेट के अंतर्गत आने वाले बिल्कुल नज़दीकी जगह पर ही जो है आप लोग सेंटर का नाम डालें, ताकि कोई प्रॉब्लम ना आए। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, तो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। GK, reasoning, mathematics, Hindi, English, 60 minute का समय होगा। syllabus इन्होंने दे दिया है, पूरा डिटेल में syllabus दे दिया है, क्योंकि 73 पेजेस की पीडीएफ फाइल है। रिटर्न के बाद जो है यहाँ पर फिजिकल एफिशिएंसी test रहेगा, ठीक है, मेल फीमेल दोनों का अलग अलग है। पूरी पीडीएफ फाइल को अच्छे से आपको रीड करना है, तभी आप लोग अप्लाई करें, ठीक है। लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एसएससी की जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर आप चले आएँ। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को जैसे ही होम पेज पर आएंगे नोटिस बोर्ड आपको नज़र आ ही जाएगा, ठीक है। और इसमें अगर आपको यहाँ पर इस पेज में, फर्स्ट पेज में अगर नहीं मिल रहा है, क्योंकि बहुत सारे नोटिफिकेशन आते रहते हैं, तो आपको क्या करना है, सेकंड पेज पर चले जाएं, ठीक है, सेकंड पेज पर देख लें।
तो ऐसी ही जो है vacancy जहां 10th, 12th, graduation pass candidate आवेदन कर सकते हैं सरकारी परमानेंट vacancy में, तो आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताया ही जाएगा। स्पेशली टीचिंग की जो vacancy होती है, गवर्नमेंट, प्राइवेट, ऐसे डिपार्टमेंट की vacancy जिसकी सूचना स्टूडेंट को नहीं मिल पाती है, तो बिल्कुल आप लोगों को मैं बताऊंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.